नमस्कार दोस्तों साथियों, chaudhary jee education पे आपका स्वागत है, अभिनंदन है। और आज इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों के साथ बातचीत करने वाले हैं कि Chandrashekhar Azad university of agriculture and technology Kanpur में आप किस तरह से admission ले सकते हैं। उत्तर प्रदेश के छात्रों को इस विश्वविद्यालय में admission लेने के लिए कौन सा एग्ज़ाम देना पड़ेगा और उत्तर प्रदेश के अलावा यानी कि बिहार या फिर राजस्थान या फिर किसी अन्य राज्य के छात्रों को इस विश्वविद्यालय में admission लेने के लिए कौन सा एग्ज़ाम देना पड़ेगा और इस विश्वविद्यालय से जुड़ी हर एक छोटी बड़ी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से हम देंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी स्टूडेंट से ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि एग्रीकल्चर से रिलेटेड आपको हर एक छोटी बड़ी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो चलिए हम सबसे पहले आपको बताते हैं Chandrashekhar Azad university of agriculture and technology के बारे में। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि ये एक ऐसा यूनिवर्सिटी है जिसमें एग्रीकल्चर या फिर एग्रीकल्चर से एलाइड जो कोर्सेज हैं वो यहाँ पे करवाए जाते हैं। ये यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश के कानपुर में स्थित है और इस यूनिवर्सिटी में अगर उत्तर प्रदेश के जो निवासी हैं, जिनका घर उत्तर प्रदेश में ही है, तो वो अगर इस यूनिवर्सिटी में admission लेना चाहते हैं तो उनको स्टेट का एक एग्ज़ाम होता है जिसका नाम है यूपी कैटेट। यूपी कैटेट का एग्ज़ाम देके आप इसमें admission ले सकते हैं। और उसके बाद हम आपको बताएँ कि अगर उत्तर प्रदेश के अलावा किसी अन्य राज्य के छात्र इसमें admission ले सक लेना चाहते हैं तो वो I C A R I C A R का एक एग्ज़ाम होता है जो कि N T A national testing agency conduct करवाती है। तो उस एंट्रेंस एग्ज़ाम को दे के अपना रैंक सिक्योर करके आप इस यूनिवर्सिटी में admission ले सकते हैं। और उसके बाद हम आपको ये बता दें कि इस यूनिवर्सिटी में admission हो जाने के बाद आपको नॉर्मली स्टूडेंट को क्या सुविधा मिलती है। तो हम आपको बता दें कि इस यूनिवर्सिटी में एक स्कॉलरशिप का पैकेज भी आपको दिया जाता है। उसके बाद आपको हॉस्टल की भी सुविधा प्रोवाइड कराई जाती है। उसके बाद हम आपको बता दें कि जो एकेडमिक फैसिलिटीज होती वो सभी फैसिलिटीज आपको एक अच्छे लेवल का आपको वहाँ पे मिलता है। और ये एक बहुत ही अच्छा यूनिवर्सिटी है। यहाँ से हर एक साल student J R F, S R F दोनों निकालते हैं और ये एक बहुत ही अच्छा यूनिवर्सिटी है। यहाँ के स्टूडेंट U P P S C भी निकालते हैं हर एक साल। तो आप बेहिचक आप इसमें admission लीजिए, इसकी तैयारी कीजिए। और बहुत लोगों का ये भी थोड़ा सा डाउट रह जाता है कि ये आई सी आर से अफिलिएटेड है कि नहीं। तो हम आपको बता दें कि ये आई सी आर से अफिलिएटेड है, ये बहुत अच्छा यूनिवर्सिटी है, आप इसमें बेशक admission लीजिए।
धन्यवाद, thanks for watching. उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद।